कहते ममता मम का जो भाव है उसी का नाम ममता मम शब्द से ही ममता है तो मम के कारण हम बने जो हमारा नहीं है उसको हम यही कहते रहे यह हमारा यह हमारा और जो यथार्थ में हमारा है परमात्मा और हम यथार्थ में जिसके हैं उसको हम अपना नहीं कह सके इसी कारण बंधन है अब इस बंदन से मुक्ति कैसे मिले वोले दूसरा अनुसंधान करना पड़ेगा दूसरा अनुसंधान क्या है वोले नामम संसार की हर बस्तुओं का उपयोग करो उपयोग करना गलत नहीं है संसार की हर बस्तुओं का उपयोग करो घर मकान दुकान बस्तु सुक्सुविधा जो परमात्मा ने प्रारब्ध में दिया है लेकिन इनका भोग करते हुए भी मन को ये समझाते रहो ना मम ये मेरा नहीं है ये मेरा नहीं है मन समझ ले बोले माराज दोनों कैसे होगा उपभोग भी करते रहें और ये भी समझें कि हमारा नहीं है वो लेहां समझना पड़ेगा और आप समझते हो ये आदत आपकी है लेकिन सब जगा नहीं है जब आप ट्रेन में यात्रा करते हो तो ट्रेन की यात्रा में जब ट्रेन में बैठते हो तो कभी आपने सोचा कि ये ट्रेन हमारी है कभी नहीं सोचा लेकिन उपयोग करते हो ट्रेन में जो आपकी सीट है उस सीट को कभी आपने ये माना कि ये मेरी है आप जानते हो बस इतनी देर की यात्रा में ही मेरी है अब तक मुझे इस पर बैठना, इसके बाद ये मेरी नहीं है, आगे किसी और की है। आगे किसी दूसरे का रिजर्वेशन होगा। उसी प्रकार संसार में सरवत्र ये चिंतन हमें करना है, कि हमारा कुछ नहीं है। हम तो केवल उपयोग करता हैं, और अभी हमें इसका उपयोग कर लिना। रेल्वेशन की सीट पर आप बैठते हो, प्लेट फार्म पर बैठते हो, लेकिन जानते हो ये हमारी नहीं है, हमारी गाड़ी आएगी, तो हमें जाना पड़ेगा। वहाँ पंखा भी लगा है, कूलर भी लगा है, वाटर कूलर भी है, सब का आप उपयोग करते हैं, लेकिन कभी आपका मन ये स्विकार नहीं करता कि ये मेरी है, मन यहीं कहता ये तो सरकार की है, उसी प्रकार संसार की वस्तुओं का उपयोग करते हुए ये भावना रखनी चाहिए कि जो कुछ है सब सरकार का है सबसे बड़े सरकार जो उपरवाली सरकार भगवान का संपति सब रघुपति के आहीं संपति सब भगवान की हूँ मैं तो उनका सेवक हूँ मैं सेवक समेत सुतनारी मैं तो भगवान का सेवक हूँ सब कुछ भगवान का यही मुक्ति का कारण और यही हम भूल जाते हैं और जहां मम मम करते हैं मेरा मेरा फिर वहीं से दुख शुरू होता है और वहीं से माया का कारिय प्रार्म हो जाते है वो स्वामी तुलसी दाश जी केते हैं माया क्या है मैं अरुमोर तोरते माया यही माया है मैं अरुमोर मैं मेरा तू तेरा यह तेरा है यह मेरा है यह मैं हूँ यह तू है यही तू तू मैं मैं ही तू माया है गोस्वामी जी माराज कहते हैं मैं अरुमोर तोरते माया मैं नरोर तोर तर्वाया यही बस की ले जीव लिकाया यही बस की ले जीव लिकाया मैं अरुमोर तोर तर्वाया मैं अरुमोर तोर तर्वाया मैं अरुमोर तोर तर्वाया यही माया है रिशब देव भगवान ने अपने पुत्रों को प्रजा को बड़ा सुंदर उपदेश किया है फिर रिशब देव भगवान इसी प्रकार जंगल में विच्रण करते रहे एक दिन जंगल में आग लग गई और उसी दावागन में अपने सरीर को विलीन कर दिया इनहीं रिशब देव भगवान के पुत्र स्री भरत जी जो इस देश के राजा हुए जिनके नाम पर इस देश का नाम भारत वर्ष पड़ा पहले इसका नाम अजनाभ वर्ष था इस देश का नाम अजनाभ वर्ष रिशब्देव भगवान के पिता जो नाभी थे उनके नाम पर अजनाभ वर्ष लेकिन भरत जी के नाम से इस देश का नाम भारत वर्ष पड़ा रिशब्देव के पुत्र जो भरत है इनके तीन जन्म का बृत्तांत शुकदेव जी ने राजा परिक्षित को सुनाया रिशब्देव भगवान के पुत्र महात्मा भरत अपने पिता जी के पत्चिन्हों पर चल कर समय आने पर अपना राज जपने पुत्र को दे कर जंगल में तप करने के लिए चले आए और जंगल में जब तप करने आए तो कहा पर उले गंड़की नदी के तठपर राजपाट सब छोड़ कर तप करने आये मोह माया त्याग करके आये लेकिन थोड़ी सी असावधानी के कारण इनको मोह हो गया और हुआ ये कि एक दिन गंडकी नदी में अश्नान करके संध्या बंदन कर रहे थी तब तक कोई हिरनी पानी पीने के लिए आयी और वो गर्भवती थी जंगल में सेर ने गर्जना की सिंग की गर्जना सुन करके वो हिरनी डर गई और अपने प्राण की रक्षा के लिए हिरनी ने छलांग लगाई उसी समय उसका बच्चा गर्भ से बाहर आ गया प्रसो पीडा के कारण वो हिरनी तो मर गई और उसी पानी में हिरन का नवजात शिशू फड़ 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 करने लगा भरत जी ने देखा ये तो मर जाएगा इसकी मा मर गई है इसको दूद कौन पिलाएगा और इस ठंडे जल में तो ये थोड़ी देर में ही ठंडा हो जाएगा और अगर ये बच भी गया तो ये जीएगा कैसे क्योंकि अभी तो घास भी नहीं खा सकता और इसकी मा मर गई कौन दूद पिलाएगा ये भाग भी नहीं सकता कोई हिंसक जीव इसे मार देगा उश्मा दे और दूद पिलाकर फलों का रस पिलाकर उस हिरन शावक को उस हिरन की बच्चे को पाला दीरे दीरे वो बड़ा हो गया बहुत अच्छा काम किया भरत जी ने दया करनी चाहिए दया के समान दुनिया में कोई धर्म नहीं है यहां तक कहा गया है उस धर्म का त्याग कर देना चाहिए जिस धर्म में दयान हो त्यजेद धर्मम दयाहीनम दया से हीन धर्म का त्याग कर देना चाहिए विद्याहीनम गुरुम त्यजेद अगर विद्या से हीन गुरु है है तो फिर गुरु बनाने का मतलब क्या निकला गुरु का मतलब जो हमें ग्यान दे और उसको को ही ग्यान humour ऐसे गुरु का भी त्याग कर देना विद्या हिनम गुरुम त्यजएत in Tati पीडासम नहीं अधमाई, परहित से बड़ा कोई धर्म दुनिया में नहीं, और अठारह पुराण में बेदव्यास जी ने एक ही बात लिखी, पूरे अठारह पुराण में बेदव्यास जी के मुख्य दो बचन है, क्या दो बचन है, बोले दो ही उपदेश मुख्य है बेद द्वान लोग कहते, क्या अश्टा दस पुराने सु ब्यासस्य बचनत द्वयम, अठा रह पुरानों में ब्यास जी के दो बचन ही प्रधान है, क्या परोपकार पुन्याय पापाय परपीडनम, परोपकार ही सबसे बड़ा पुन्य है और दूसरे को दुख देना यही सबसे बड़ा पाप, कितना उत्कृष्ट धर्म है, और इसी धर्म का पालम किया भरत जी ने, उस बच्चे को बचाया, लेकिन हुआ ये, कि वो बच्चा जियों जियों बड़ा हुआ, भरत जी का उस बच्चे में मोह हो गया, वही मम, जिस मम की अभी चर्चा हो रही थी, मम्मा पाले मेरा, भरत जी को ये लगा कि ये तो मेरा है, जंगल में बहुत सारे हिरन थे, लेकिन उन हिरनों के प्रति ये भाव नहीं था, उसके प्रति वो भाव पैदा हो गया कि ये तो मेरा है, ममता हो गई, और उस ममता का परिणाम बड़ा भयानत वहा, उसके बिना रह नही पाती पूजा करने बैठते तुलसी बेल पत्र दूर्बा पान का पत्ता पुष्प ये सब पत्रावली में रखकर जब पूजन करने बैठते चला गया कोई बात नहीं जंगल में इतने हिरन रहते हैं ये भी रहेगा इसका प्रारवधिस के साथ लेकिन ये मेरा है मेरे पास रहे इस मोह के कारण बार बार उस हिरन का स्मण करते रहे बिठित होते रहे दुखी होते रहे संद्यावंदन जब तब सब छूट गया और संयोग से भरत जी की मृत्यू आ गए मृत्यू बता के नहीं आती मृत्यू कोई अलार्म नहीं देती मृत्यू कोई पूर्व सूचना नहीं देती मृत्यू तो अचानक आती है आय अचानक काल डटा काल तो अचानक आता है कभ गोही भी आ सकती ही, इसलिए संसार में देखा जाता है, लोग खाते खाते मर जाते हैं, पढ़ते पढ़ते मर जाते भाषन देते, देते मर जाते हैं बारत के राश्टपति, अबदुल-कलाम साहब भाषन दे रह थे सेमिनार में कहीं और वहीं बोलते बोलते समाप्त जीवन कहां समाप्त हो जाए ठीका ना नहीं कहीं भी किसी व्यक्ति का जीवन का अंत हो सकता है ब्रत्यु बता के नहीं आती इसलिए हर छण व्यक्ति को सावगान देते और भागवत का प्रथम उपदेश क्या है परसों की कथा में आपने सुना देते भागवत में इस तरह देते